आज हम बनाएंगे मसाला बड़ी। मसाला बड़ी हम चना दाल और उरद दाल दोनों मिलाकर बनाएंगे। आप इसे एक बार बनाकर और इसे एक साल के लिए स्टोर करके आराम से रख सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 400 ग्राम चना दाल और 200 ग्राम उरद दाल को अच्छे से धोकर 6-7 घंटे के लिए पानी में भिगोकर रखा था और अब मैंने इसका पानी हटा करके ले लिया है। मसाला बड़ी बनाने के लिए मैंने कुछ गरम मसाले लिए हैं। 4 तेज़पत्ता, 2 दालचीनी के टुकड़े, 1 बड़ी इलायची, 4 छोटी इलायची और 5-6 लौंग लिए हैं। साथ ही हमने जीरा 1 टेबल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च 2 टेबल स्पून, सौंफ हाफ टेबल स्पून, काली मिर्च 1 टेबल स्पून, हींग हाफ टेबल स्पून, मेथी दाना 1 टेबल स्पून और धनिया हमने हाफ कप लिया है। तो सबसे पहले हम इन मसालों को 3-4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और रोस्ट करने के बाद हम इन्हें ठंडा होने पर दरदरा पीस लेंगे। हमें हींग और लाल मिर्च को रोस्ट नहीं करना है। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और इसे दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब हमारा मसाला यहाँ पे रोस्ट हो गया है और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और चलते हैं दाल की तरफ। और अब हम यहाँ दोनों दाल को भी ज़रूरत के अनुसार पानी मिलाकर इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। दाल में हम ज़्यादा पानी नहीं मिलाएंगे, नहीं तो बड़ी हमारे अच्छे नहीं बनेंगे और साथ ही बड़ी बनाने में दिक्कत आ सकती है। एक और ख़ास बात का ध्यान ये रखना है कि दाल को हमें बारीक नहीं पीसना है। यहाँ हमने दोनों दाल का दरदरा पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अब हम दोनों पेस्ट को मिला लेंगे और इसे 4-5 मिनट के लिए अच्छे से फेंटेंगे। दाल हमारा फेंट कर तैयार हो गया है और इसे चेक करने के लिए हम इसे पानी में डालकर देखेंगे। बड़ी पानी के ऊपर आ रहा है, यानी कि दाल फेंट करके तैयार हो गया है। और अब हम यहाँ मसालों को मिला लेंगे जो हमने ग्राइंड करके रखे थे। साथ ही हम हींग और कूटी हुई लाल मिर्च को डालेंगे और इसे दाल के अंदर मसालों को अच्छे से मिला लेंगे।
दाल में मैंने यहाँ पर मसालों को अच्छे से मिला लिया है और अब हम चलते हैं बड़ी बनाने के लिए। बड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक थाली में तेल लगा लिया है और इसके ऊपर हम बड़ी बनाएंगे। मसाला बड़ी साइज में प्लेन बड़ी से बड़ा होता है, तो मैं यहाँ पर बड़ा बड़ा बड़ी बना रही हूँ। आप चाहें तो छोटा भी बना सकते हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पर सभी बड़ी को बना लेंगे। और अब हम चलते हैं इसे देसी तरीके से बनाने के लिए। देसी तरीके से हम इसे एक चादर के ऊपर बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टेबल पर चादर फैला रखा है और इसके ऊपर हम बड़ी को बनाएंगे। मैंने एक वीडियो में प्लेन बड़ी और उसकी कढ़ी बनाना भी बताया है। इसका लिंक मैं आई बटन में दे दूँगी, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा। देखिए हमारा बड़ी बन कर के तैयार हो गया है। अब हम इसे उठाकर धूप में रख देंगे और एक दिन बाद इसे कपड़े से उठाकर थाली में रखकर दो दिन के लिए सुखा लेंगे। बड़ी को पूरी तरीके से सूखने में तीन दिन लगते हैं। तीन दिन बाद हमारा बड़ी पूरी तरीके से सूख कर के तैयार हो गया है। इसे आप एयर टाइट डब्बा में रखकर एक साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आप इस मसाला बड़ी को बैगन तोरई के साथ भी बना सकते हैं। मैं इसकी वीडियो भी बहुत जल्द लेकर आऊँगी। अगर आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.